नमस्कार आप देख रहे हैं पहाड समाचार मैं हूँ चंदन सिंग सीम त्रिवेंद सिंग रावत ने श्रम विभाग के कर्मकार बोर्ड में आडिट के फैसले का स्वागत किया है सीम ने कहा कि आडिट होना चाहिए क्योंकि 2017 से आडिट नहीं हुआ है आडिट से वित्ती विवस्था की पूरी जाइनकारी मिलती है चमोली के थराली की विधायक मुन्नी देवी शाह पूर विधायक के आरोपों को लेकर उन्होंने प्रेस कांफरेंस की और उनके सभी आरोपों को सेरे से खारिच किया और कहा कि अगर डॉक्टर जीत राम के पास कोई सबूत हैं तो दिखाएं नहीं तो उनकी तरफ से आक्शन लिया जाएगा आपको बता दें कि बीते दिनों पूर विधायक डॉक्टर जीत राम ने थराली विधायक मुन्नी देवी पर भ्रस्टाचार की आरोप लगाये थे आर्मी चीफ जनरल मुकुद नर्वने दो दिवसे उत्राखंट दौरे पर हैं दौरे के पहले दिन आर्मी चीफ चमूली के जोशिमट पहुचे यहां आर्मी चीफ ने सेना के बड़े अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठकी आज वो पितोरा कर जाएंगे जहां चीन और नेपाल की सीमाओं का निरिक्षन करेंगे सीम त्रिवेंद्र रावत ने दिवाली को लेकर प्रदेश वासियों से खास अपील की है सीम ने लोगों से पटाकों के कम इस्तमाल और भीर भाड में ना निकलने की अपील की है सीम ने कहा कि हमें पर्यावरन के साथ लोगों के स्वास्त का खयाल रखना है इस बीच आतिसबाजरी को लेकर गाडलाइन के मताबक इस बार प्रदेश में दिवाली पर सिर्फ दो घंटे ही आतिसबाजरी होगी दिपावली यानि 14 नमंबर को रात आठ से रात दस बजे जबकि छट पोजा के मौके पर सुबह 6 बजे से सुबह 8 बजे तक ही लोग पटाके फोड़ सकेंगे हम परदेश वासियों से कहना चाहेंगे कि पटाकों को कम से कम इस्तिमाल करें पर आज धनतेरस का परभ है आज के दिन लोग जम कर खरीदारी करते हैं कॉरोना काल में लोगों का ये पहला धनतेरस है कॉरोना को देखते हुए इस बार नियमों का खास ख्याल रखा जा रहा है बाजारों में मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना ज़रूरी है साथे इस बार प्रशाशन पूरीतर अलर्ट है महिंगाई और जीस्टी के असर के बाद भी वैपारियों को धन्तेरस पर करोणों के कारोबार की उम्मीद है दुकांदारों का मानना है कि लोगडाउन के चलते महिनों से फीकी पड़ी दुकांदारी की भरपाई अकेले धन्तेरस में ही हो जाएगी आज भगवान धन्वंतरी और कुबेर की पूजा की जाती है रात में यम दीब जलाया जाता है व्यपारी लोग अपनी दुकान और व्यपार की जगा में पूजा कर मालक्षमी की आरादना करते हैं खास तोर पर इस दिन पीतल या चांदी के बरतन खरीदना बहुत शुब माना जाता है दंतेरस पर किन बातों का खयाल रखें क्या है शुब मुहूर्थ यह हम आपको बताते हैं दंतेरस पर संभल कर खरीदारी की जाती है लोहे के सामान खरीदने से बचें काच का सामान भूल कर भी ना खरीदें दंतेरस का शुब मुहूर्त इस बार आज रात 9 बच कर 30 मिनट से 13 नमंबर को शाम 5 बच कर 69 मिनट तक है चमोली में दीपावली को लेकर प्रशासन ने तयारियां तेज कर दी हैं प्रशाशन ने लोगों से सोशल डिस्टिंसिंग बनाए रखने का अनुरोध किया है जो फायर के हमारे नॉम से हैं उसके अनुसार है व्यापार मंडल, टैक्सी उनियन और यहां के जो संबरानत लोग है उनके साथ एक बैटक की गई बैटक के बाद जो भीड की मैनेजमेंट होता है उसके समंद में चर्चा की गई और उसके अनुसार हमने एक प्लान तैयार किया है त्योहरी सीजन में मिलावट खोरी का कारोबार तेज हो गया है ऐसे में खादे विभाग और प्रशसन सजग है हल्दवानी में खादे विभाग और जिला प्रशासन ने जगा जगा शॉपिंग मॉल में मिठाई की दुकानों में च्छापेमारी की और मिठाईयों के सैंपल लिए वहीं खादे विभाग की अचानक च्छापेमारी से व्यपारियों में हड़कंप मच गया कि हैं अब मृ यहार के तहट मिठाईयों और लिजला प्रशासन और खादे शुक्षा विवाग की जा रही है वह खुलिसान और तुधी लिज्ग कि गोपेश्वर के मुखे बाजारों में पुलिस प्रशासर ने जागरुकता अभियान चलाया मार्च्विद मास्क अभियान के तहत अधिकारियों ने लोगों को निर्शुलक मास्क और सैनिटाइजर बाटे साथी कुरोना से बचाओ के लिए सतरक्ता बरतने की अपील की इस दौरान करीब 150 लोगों को मास्क दिये गए यह अभियान बागिश्वर थाना प्रभारी के नेत्रितों में चलाया गया इसमें मौली संख्या में व्यापारियों ने भी हिस्सा लिया एक महीने बाद उतराखंड में एक बार फिर कोरोना का कहर तेस हो गया है 24 घंटे में करोना के 783 नई केस सामने आए एक दिन में करोना से 6 लोगों की मौत हो गई उतराखंड में करोना मरीजों की मौत का आंकड़ा 1086 पहुंच चुका है जबकि करोना मरीजों की संख्या 66,788 हो गई फिलाल प्रदेश में करोना के 4,251 एक्टिव केस हैं वहीं रिकवरी रेट एक 90% से ज़्यादा है कई राजों में करोना के बढ़ते संक्रमन के बीच के इंद्रे स्वास्ते मंत्री डॉक्टर हर्शवर्थन ने करीब आट राजियों के स्वास्ते मंत्रियों के साथ बैठकी इस दोरान सीम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने डिल्ली की वज़े से ब्रदेश में बढ़ रहे करोना केस को लेकर चिंता जाहिर की सीम ने कहा कि यद्योहार के सीजन में डिली से उत्रखन आने वाले लोगों की तादाद बढ़ गई है ऐसे में अगर दिल्ली में कुरोना कंट्रोल हो गया तो उत्राखन में भी कंट्रोल हो जाएगा केज़े स्वास्ते मंत्री डॉक्टर हर्ष्ट बर्धन जी ने आज आठ राज्यों के जो स्वास्ते मंत्री हैं उनसे आज कोविड को लेकर के जान करी ली और उन्होंने क्योंकि सर्दी है बढ़ रही है और दिल्ली में महामारी फिर तेजी से बढ़ रही है तो उसको लेकर के उन्होंने सब को अरट किया है सब जागरू कर रहें अवेर्निस के प्रोग्राम चलते रहें और मास को लेकर के सर्विलांस को लेकर के सक्ती की जरूत होगी तो उसके लिए कतई भी कोता ही न बरती जाए मैंने उनसे कहा है कि कुत्राखंड का स्वास्त्या कुत्राखंड में कोवीड का परसार ये दिल्ली पर निर्फर करता है क्योंकि उत्राखंड की दिल्ली से बहुत करीब का रिस्ता है यानि कि उत्राखंड के बड़ी तादाद दिल्ली में रहती है अब त्योहारी सीजन शुलो हो गया है तो लोग अपने घरों के तरफ आ रहे हैं त्योहार पर तो उसके करणिया पर समस्या बढ़ रही है तो दिल्ली कंट्रोल रहेगी तो उत्राखंड काफी हद तक कंट्रोल रहेगा वहीं सीएम रावत ने सभी से मास्क लगाने और लक्षन दिखने पर फॉरण कोरोना जाच कराने की भी अपील की है त्योहार को लेकर हम लोगों से यही कहेंगे कि भी भी भाड न करें मास्क हर समय लगाए रखें जब भी हम अपने घर से बाहर निकलते हैं तो मास्क जरूर लगाएं और अगर आपको कोई हलका भी सिम्टम आता है तो आप तुरंट अस्पता जाएं देखिए रज्य में जो मौतने हो रही है उसका सबसे बड़ा करण यह है कि लोग पांस दिन के बाद बुखार के बाद आ रहे हैं चार दिन के बाद आ रहे हैं। उनहों में यहा रहा है कि अगर किसी ने छे दिन से daqui लेट कर दिया तो तो उनकी जान बचाना बहुत मुश्किल में पढ़ रहा है या मैं कहूं कि उन्होंने एक तरह से खत्रे को गले लगाने का काम कर लिया है इसलिए किसी को भी सिंट्रमस आते हैं एक तो तुरंत उसका चेक अप कराएं उसका टेस्ट करायें टेस्ट फिरी हो रहे हैं और तुरंत जो डाक्टर्स हैं जो उनके पास जाए ताकि उनका समय पर एलाज हो सके पाट समाचार में रुकिंग एक छोड़े से ब्रेक के लिए फॉरण लोटते हैं ब्रेक के बार आपका सुवागत है केदारनाथ यातरा पड़ाओं में जगा जगा एटियम बंद होने से यात्रीयों की परिशानी बढ़ गई है दरसल इन दिनों बाबा केदार के दर्शन के लिए बड़ी तादाद में यात्री केदारनाथ पहुँच रहे हैं लेकिन कैश की किल्लत की वज़े से यात्रीयों खासे परिशान नजर आ रहे हैं कई जगा एटियम बंद होने बैंकों के बाहर लंबी कतार होने से यात्री नाराज हैं आपको बता दें कि किदारनाथ यात्रा के सबसे प्रमुख पढ़ाव सोन प्रयाग और गौरिकुण में एटियम सोविधा है नहीं जबकि फाटा, गुप्तकाशी, चंद्रापूरी, उखी मठ पढ़ावों के एटियम अकसर बंद पढ़े हैं ऐसे में यात्री कैश के लिए दरदर भटक रहे हैं मैं दिल्ली से आया हूँ, मैं केदारनाथ बावा के दर्सन करने आया था मगर यहां पर इतनी प्रॉबलों है एटियम की यहां आभी उंखी मठ में उस टाइम पर यहां एटियम में ताले लगा रहे हैं यह क्या परससन क्या गा रहा है कोई टूरिस्ट आ रहा है बखतिजन आ रहे हैं यहां पर काफी लोग ना एटियम मिला ना कुछ ऐसी वेवस्ता मिली जिससे हमें कैश मिल जया है अब हम कितना कैश लेके चलें क्या यहां अभी भी नोट बंदी चल रही है बीजेपी के वरिस्ट विधायक सुरेंद्र जीना का निधन हो गया है कुछ दिनों से कोरोना से पीडित थे सुरेंद्र जीना दिल्ली के निज़ी अस्पताल में भरती थे विधायक सुरेंद्र जीना कुछ दिन पहले उनकी पत्नी का भी निधन हुआ था अल्मोडा की 60 विधानसवा से लगातार तीसरी बार विधायक चुनी गए थे दिल्ली के एक अस्पताल में उनका निधन हुआ अल्मोडा की 60 विधानसवा सीट से विधायक सुरेंद्र जीना का निधन हो गया है कोरोना संक्रमेद होने की वज़े से अस्पताल में भरती थे, कुछ दिनों पहले उनकी पत्नी का निधन हुआ था और अब विधायक सुरेंद्र जीना का निधन हो गया है दिल्ली के निजी अस्पताल में उन्होंने आखरी सांस ली कोरोना संक्रबन की वज़े से उनकी तबियत खराब थी अल्मोडा की सल्ट विधानसबा सीट से लगातार तीसरी बार चुने गए थे विधायक बीजेपी के वरिष्ट विधायक सुरेंदर जीना का निधन कोरोना संक्रबन की वज़े से सुरेंदर जीना की जान गई है दिल्ली के एक निजी असपताल में उनकी मौथ हुई है सुरेंदर जीना जिनकी पक्थि का कोष़ी में पहले निधन हुआ था अब उनका भी निधन हो गया है समाधतरा सुरेंद्र डसीला हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गया है सुरेंद्र एक और विधायक का निधन हो गया है काफे दुखत खबर बिल्कुल देखे चंदन बहुत दुखत खबर है क्योंकि बहुत लगातर तीसरी बार के विधायक थे और सबसे ज़्यादा प्रखर वक्ताओं में शामिल थे सदन ने सवाल पूछने का तरीका क्या होता है कैसे अपने ही मंत्री को कैसे घेरा जाता है जब विधायकों को प्रश्णों के उत्तर चाहिए होते हैं तो ये तरह के ये तरीका उनको आता था और चंदन बहुत एक्टिव बहुत फिट और बहुत कम उम्र के वो थे जुआ थे और कैबिनेट मंत्री के लिए उनका नाम सबसे आगे था ये उमेद थी कि जब भी कैबिनेट का रिशपल होगा कैबिनेट विस्तार होगा तो सुरेंदर जीना का नाम सबसे आगे होगा लेकिन ऐसा नहीं हो पाया कुछी दिनों पहले उनकी पत्त्मी की अचानक तबियत खराब हुई और उनके डेथ हुई उनके सिंटम्स भी कोरोना की तरह नजर आते थे के बाद सुरेंदर जीना अचानक बिमार हुए दिल्ली के बड़े नीची हस्पिदाल में उनका इलाज चल रहा था कल सुबह साड़े नौ बजे से वो वेंटिलेटर पे थे और लेकिन आज सुबह सुबह ख़बह ख़बर आई कि की भी उन्होंने सराना की और कहा है कि प्रदेश की राजनीती में एक बड़ा जो भविश्य था वो चला गया है युवाओं के लिए भी वो बहुत जाने माने निता से इसलिए प्रदेश में शोग की लहर है और भाजपा के लिए प्रकाशपंत के बाद ये बड़ी शती होगी जिपन जो युवा विधायक है सुरेंद्र जीना लगातार तीसरी बार के विधायक पे उनके देखान से बहुत धक्ता पूरे प्रदेश को बहुँचा है बुर्टर में फिलाल इतना ही आप देखते रहिए न्यूज स्टेट